हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। अगर आज की वीडियो को आप ज़रा सा भी स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे। और आज की वीडियो बहुत amazing होने वाली है, तो वीडियो को लाइक करना बनता है, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल बनता है और बेल आइकन को दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करे हमारी अपकमिंग वीडियोस की और हमको मोटिवेशन मिला करे नई नई और अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। तो दोस्तों क्या है आज की वीडियो में? दोस्तों सबसे पहली बात तो आज की वीडियो में मैं आपको एक वादा करता हूं कि अगर आज की वीडियो में आपको कुछ सीखने को ना मिले और आपकी वीडियो में जो ऐप मैं बताने वाला हूं अगर वो ट्रस्टेड ना हो तो आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, लेकिन उसके लिए आपको ये एप्लीकेशन एक बार यूज़ करके ज़रूर देखनी होगी। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि मैंने खुद एप्लीकेशन यूज़ करके देखी और मुझे खुद बिलीव नहीं हुआ कि कोई एप्लीकेशन ऐसा भी कर सकती है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, पहली बात तो इस वीडियो को मैं सिर्फ इन्फॉर्मेशन पर्पज़ से बना रहा हूँ, एंटरटेनमेंट पर्पज़ से बना रहा हूँ, इसका मिसयूज़ मत कीजिएगा, कीजिए ज़रा सा भी नहीं करना है आपको इस एप्लीकेशन का मिसयूज़। हालांकि मिसयूज़ करने के लिए भी आपको, मैं आपको बता देता हूँ, इसमें बहुत एफर्ट डालनी पड़ेगी, आप इजीली मिसयूज़ नहीं कर पाएंगे। एप्लीकेशन ये काफ़ी अच्छी है। ओके दोस्तों, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको जाना होगा आपके गूगल पे पर, सॉरी प्ले स्टोर पर। ओके दोस्तों, तो आपको यहाँ पे क्या सर्च करना है मैं आपको बता देता हूँ। इस एप्लीकेशन का नाम सबसे पहले फ़ोन आईडी फेकर के नाम से है। फ़ोन आईडी फेकर के नाम से आप जैसे ही डालेंगे यहाँ पे फ़ोन आईडी फेकर, ये एप्लीकेशन आपको ईज़िली मिल जाएगी यहाँ पे, और मुझे बहुत अच्छी लगी ये एप्लीकेशन। इंस्टॉल कर लेना है इस एप्लीकेशन को। ओके दोस्तों, इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे, मैं अभी ओपन नहीं करता हूँ, अभी मैं आपको इसका काम बता देता हूँ। दोस्तों इसका काम इतना सा है कि आप इस एप्लीकेशन की मदद से किसी को भी call कर सकते हैं और किसी भी नंबर से call कर सकते हैं। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी गर्लफ्रेंड के नंबर से आपके किसी दोस्त को call हो जाए या फिर आपके मम्मी के नंबर से आपके पापा को call हो जाए, किसी के नंबर से भी किसी को भी call कर सकते हैं। I was literally shocked after seeing this application. Okay दोस्तों, मैंने जब यूज़ करके देखा, लेकिन सिर्फ एक चीज़ है इस एप्लीकेशन में जो इसको थोड़ा लैक करती है, वो है ये आपसे अमाउंट चार्ज करता है। ओके दोस्तों, लेकिन अगर आपको ट्रायल करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे ट्रायल के लिए फ्री आपको मिल जाएगा, एक ट्रायल आप कर सकते हैं। यहाँ पे कॉलर आईडी पे आप कोई भी नंबर डाल सकते हैं, जो भी नंबर आप डालेंगे यहाँ पे वो नंबर जिस उस नंबर पे call, सॉरी कॉलर आईडी पे क्या हो जाएगा, उस नंबर से call जाएगा और नंबर टू call जो नंबर पे आपको call करनी है वो आप डाल सकते हैं। जैसे कि रैंडमली कोई भी नंबर ले लीजिए, जैसे कि मैं एक टेन डिजिट का नंबर ले लेता हूँ। ओके दोस्तों, आई गेस हो चुका है टेन डिजिट का। और एक ऊपर नंबर एक और ले लेते हैं, nine eight seven six five four three two one zero. ये नंबर जो है ऊपर वाले नंबर से call जाएगी और नीचे वाले नंबर पे call जाएगी, ऊपर वाले से call जाएगी, नीचे वाले पर call जाएगी। ओके दोस्तों, इसके लिए मेल फीमेल डालना है तो डाल दीजिए और आपको कर देनी है call. आप जैसे ही call करेंगे ये आपसे क्रेडिट मांगेगा, क्रेडिट आपको परचेज़ करने होंगे। ओके दोस्तों, और बाकी ये बहुत amazing है, मैंने यूज़ करके देखी थी। मैंने अपने नंबर से अपनी माताजी को यानी कि अपनी मम्मी को call करके देखी तो ईजिली call हो गई and I was literally shocked जब मैंने ये देखा कि मेरी मम्मी के फ़ोन पर मेरा नंबर शो हो रहा है। तो हालांकि देखा जाए तो ये एक तरीके से ड्रॉबैक भी है किसी की प्राइवेसी के साथ, लेकिन आप इस चीज़ का मिसयूज़ कतई मत कीजिएगा। ओके दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए ये वीडियो मैंने बनाई है, एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए ये वीडियो बनाई है। तो अच्छी एप्लीकेशन है ये, अगर आप इसका अच्छी तरीके से यूज़ करें तो। तो आप यूज़ करके देखिएगा, डेफिनेटली आप निराश नहीं होंगे इस एप्लीकेशन से। अगर एक परसेंट भी आप निराश होते हैं तो चैनल को अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा बिना कुछ कहे, और आप comment बॉक्स में जितनी गाली लिखना चाहें तो लिख सकते हैं मेरे लिए। एप्लीकेशन बहुत अच्छी है ये। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। ओके दोस्तों, बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी amazing टिप्स, ट्रिक्स और बेहतरीन ऐप्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।